सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूपी की टॉप 20 न्यूज में। आइए जानते हैं आज के mukhya samachar। योगी सरकार ने कर दिया है ऐलान, अब मिलेगा पात्र गृहस्थी कार्ड धारकों को भी Ujjwala gas connection, Ujjwala free gas cylinder. पात्र गृहस्थी कार्ड धारक भी अब इसका लाभ ले सकेंगे। अच्छा, इसके साथ ही योगी सरकार ने अपने कैबिनेट बैठक में मुहर लगा दी है, इसी दिवाली में अब गैस सिलेंडर मिलेगा। खाते में कुल साढ़े छह सौ रुपए आएंगे और तीन सौ रुपए सब्सिडी केंद्र सरकार देगी। एक एक करके सारी जानकारी जानेंगे, आपके काम आपके फायदे की यह जानकारी है। वहीं पर अगर आप बनारस जा रहे हैं तो काशी विश्वनाथ धाम में अब श्रद्धालुओं के लिए ड्रेस कोड लागू हो गया है। जी हां, इस पर विचार हो रहा है। पुरुषों को जहां धोती कुर्ता पहनना होगा तो वहीं महिलाओं को साड़ी पहनकर ही एंट्री मिलेगी। इसके साथ ही कई सारे और अपडेट है अयोध्या काशी को लेकर। आइए जानते हैं हर एक अपडेट, आइए जानते हैं हर एक जानकारी। बने रहिए आप हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के गोल्ड सिल्वर प्राइस के बारे में, क्योंकि सोना चार सौ रुपए की गिरावट आई है, वहीं चांदी तीन सौ रुपए महंगा हो गया है। वैश्विक स्तर पर पीली धातु की कीमतों में गिरावट के बीच दिल्ली सराफा बाजार में मंगलवार को सोना चार सौ रुपए टूटकर बासठ हजार पचास रुपए पर दस ग्राम पे आ गया है। इससे पहले कारोबारी सत्र में सोना बासठ हजार चार सौ पचास रुपए दस ग्राम था, यानी देखा जाए तो सोने की कीमत घट गई है लगभग चार सौ रुपए। ऐसे Uttar Pradesh में भी आपको यही रेट में लगभग मिल जाएगा और चांदी लगभग बहत्तर हजार के आसपास Uttar Pradesh में एक किलो मिलेगी। वहीं दोस्तों, नवंबर महीना शुरू हो गया है, जल्द निपटा लीजिए अपने जरूरी काम, क्योंकि नवंबर में पंद्रह दिनों तक बैंक बंद रहेंगे। आप यहाँ पे कब कब बैंक बंद रहेगा इसको देख सकते हैं। जैसे एक नवंबर को तो करवा चौथ का व्रत था, इसलिए बैंक बंद था, और पांच नवंबर को रविवार होने के कारण बैंक बंद रहेगा। दस नवंबर को कई सारे त्यौहार हैं, इस वजह से लखनऊ, कानपुर सहित कई सारे बैंक बंद होंगे। ग्यारह नवंबर को दूसरा शनिवार होने की वजह से और बारह नवंबर को रविवार होने की वजह से बैंक बंद रहेगा। तेरह चौदह को दिवाली के कारण बैंक बंद होगा। पंद्रह नवंबर को भाई दूज के कारण बैंक बंद होगा। उन्नीस नवंबर को संडे है। इसी के बाद बीस नवंबर को छठ पर्व है, जो एक बड़ा त्यौहार होता है। बिहार, छत्तीसगढ़, Uttar Pradesh तमाम बड़े जिलों में, बड़े राज्यों में मनाया जाता है। यही कारण है कि इस दिन भी बैंक बंद होगा। ऑनलाइन सेवाएं जारी रहेंगी, इस वजह से चाहे तो आप अपना काम फटाफट निपटा लें। तो यूपी सरकार ने अपने कैबिनेट बैठक में कर दिया बड़ा ऐलान, एक करोड़ पचहत्तर लाख चार हजार तीन सौ पचासी उज्ज्वला लाभार्थियों को मुफ्त सिलेंडर मिलेगा। दीपावली पर महिलाओं को योगी सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। अब आपको इंतजार करने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये देखना है कि आपने ई केवाईसी कराई है या नहीं, आपका जो उज्ज्वला अकाउंट है वो एक्टिव है या नहीं, आपने उज्ज्वला गैस सिलेंडर में गैस भरवाया है या नहीं। यानी अब आपकी कमी रहेगी तभी आपको नहीं मिलेगा, बाकी सरकार की तरफ से ऐलान हो गया है। Uttar Pradesh की योगी सरकार ने मंगलवार को महिलाओं को दीपावली का तोहफा देने के फैसले पर सहमति जता दी है। इसके तहत अब राज्य एक करोड़ पचहत्तर लाख चार हजार तीन सौ पचासी उज्ज्वला लाभार्थियों को मुफ्त सिलेंडर देगी। कैबिनेट बैठक में यह फैसला ले लिया गया है। बीते विधानसभा चुनाव के प्रचार के दौरान भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा ने अपने लोक संकल्प पत्र में दीपावली होली में एक एक गैस सिलेंडर देने का वादा किया था, जो कि पूरा नहीं कर पाई थी, लेकिन अब इस वादे को अमली जामा पहना दिया गया है। अब आपको मुफ्त रसोई गैस सिलेंडर मिलेगा। अब बजट की उक्त राशि में उज्ज्वला योजना के हर लाभार्थी के खाते में छह सौ रुपए योगी सरकार भेजेगी और तीन सौ रुपए केंद्र सरकार से बतौर सब्सिडी महिलाओं को मिलेगा। यानी कुल मिला के नौ सौ रुपए तक आपको मिलेगा, लेकिन छह सौ साठ रुपए से ही आप अपना गैस सिलेंडर बुक कर पाएंगे। इस दिवाली के पहले ही उज्ज्वला योजना से जुड़े लाभार्थी महिलाएं मुफ्त एलपीजी सिलेंडर पा सकेंगी। यानी धनतेरस से पहले आपके खाते में पैसा आएगा और उसके बाद आप गैस सिलेंडर बुक करके अपने घर पे मंगवा पाएंगे। वहीं यूपी में बिजली कनेक्शन लेना हो सकता है महंगा। उद्योगों के लिए 100 परसेंट, घरेलू में 30 से 35 परसेंट वृद्धि का प्रस्ताव है। जी हां दोस्तों, Uttar Pradesh में बिजली कनेक्शन लेना महंगा हो सकता है। नई कॉस्ट डाटा बुक में उद्योगों के लिए 100 परसेंट और घरेलू कनेक्शन में 30 से 35 परसेंट वृद्धि का प्रस्ताव हो सकता है, जबकि आमजन यानी घरेलू उपभोक्ताओं को कनेक्शन में पैंतीस फीसदी की वृद्धि प्रस्तावित हो सकती है। हालांकि घरेलू कनेक्शन की दरों में वृद्धि की संभावना लगभग नहीं है। फिर भी खबर यही आ रही है, अगर ऐसा होता है तो बहुत ज्यादा महंगाई बढ़ जाएगी। सौ फीसदी प्रोसेसिंग फीस बढ़ाने का प्रस्ताव किया गया है, यानी आने वाले समय में बिजली कनेक्शन लेना महंगा होगा। वही वीडियो कॉल में पत्नी की आईब्रो बनी देख इतना भड़क गया पति की सऊदी अरब से दे दिया तीन तलाक। Uttar Pradesh के कानपुर जिले में अजब घटना सामने आई। यहां पर वीडियो कॉल में पत्नी की आईब्रो बनी देख पति इतना भड़क गया कि उसने सऊदी अरब से तीन तलाक दे दिया। सऊदी अरब में बैठे पति ने वीडियो कॉल में पत्नी की आईब्रो बनी देखी और इतना भड़क गया कि उसने फोन पर ही तीन तलाक दे डाला। वहीं मुलायम सिंह यादव का 8.3 एकड़ में भव्य स्मारक बनवाएगी सपा सरकार। जी आपको बता दें, अखिलेश यादव ने बताई है इसकी जगह। आपको बता दें, सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने आज ऐलान किया है कि मुलायम सिंह की याद में समाजवादी पार्टी भव्य स्मारक बनाएगी। स्मारक की रूपरेखा में लोक कला की झलक दिखेगी। अखिलेश यादव ने बताया कि स्मारक की बनावट जमीन से जुड़े हुए भारत के गौरव महान राजनेता मुलायम की सादगी और गुणवत्ता की झलक देखने को मिलेगी। स्मारक के चारों ओर एक लंबी दीर्घा का प्रबंध किया जाएगा। तो 18 लाख से अधिक दीपों की खेप अयोध्या के घाटों पर पहुंच गई है। स्थानीय कुम्हारों से खरीदा गया है दिया। दीपोत्सव 2023 में राम की पैड़ी सहित इक्यावन घाटों पर 21 लाख दिए जलाकर नया विश्व रिकॉर्ड बनाया जाएगा। इसके लिए पच्चीस हजार वॉलंटियर चौबीस लाख पचास हजार दिए सजाएंगे। जी आपको बता दें, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर प्रतिभा गोयल ने मंगलवार को बताया कि सातवें दीपोत्सव में लक्ष्य बड़ा है। वहीं अयोध्या काशी समेत यूपी के छह शहरों में आएगी नई आवासीय योजनाएं। जमीन के लिए 1580 करोड़ रुपए कैबिनेट की मुहर लग गई है। यूपी की योगी सरकार आवास विकास परिषद समेत छह शहरों के लिए नई आवासीय योजना लाने के लिए 1580 करोड़ रुपए देगी। अयोध्या, मेरठ, आगरा, वाराणसी, मुरादाबाद और कानपुर विकास प्राधिकरण में नई आवासीय योजनाएं आएंगी, जिससे आवास योजना का लाभ मिलेगा यहाँ के लोगों को। मिर्जापुर, सोनभद्र और महराजगंज में जनजातीय संग्रहालय बनाए जाएंगे। यानी कि देखा जाए तो और भी आवास योजना का लाभ इन लोगों को मिल पाएगा। तो काशी विश्वनाथ जा रहे हैं तो जरा इस बात को जान लीजिए, क्योंकि अब काशी विश्वनाथ में श्रद्धालुओं के ड्रेस कोड पर विचार किया जा रहा है। पुरुषों को धोती कुर्ता पहनना पड़ सकता है तो महिलाओं को साड़ी पहनना पड़ेगा, तभी आपको मंदिर में एंट्री मिलेगी। आपको बता दें, काशी विश्वनाथ मंदिर के जनसंपर्क अधिकारी पीयूष तिवारी ने बताया कि श्री काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शनार्थियों के लिए अभी कोई ड्रेस कोड लागू नहीं है, हालांकि इस पर विचार किया जा रहा है।
वही आम आदमी और व्यापारी पर हो रहा है असर, क्योंकि एक नवंबर से लागू हो गया है नियम, बढ़ जाएगा जेब खर्च। एक नवंबर से लागू होने के बाद नए बदलावों में आम आदमी और व्यापारी समेत एक बड़ी आबादी प्रभावित हो रही है। दरअसल कुछ नए नियम लागू हो गए हैं, साथ ही गैस की नई कीमत की वजह से भी लोग परेशान हैं। जी आपको बता दें, एक नवंबर से देश के आम लोगों के लिए आर्थिक मोर्चे पर कुछ बदलाव देखने को मिला है। हालांकि ये परिवर्तन सभी नागरिकों को प्रभावित करेगा ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन एक बड़ी आबादी इन बदलावों के कारण परेशान है। जी आपको बता दें, ई चालान यानी कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के अनुसार कम से कम 100 करोड़ के व्यवसायों को अगले 30 दिनों के भीतर अपना जीएसटी चालान ई चालान पोर्टल पर अपलोड करना होगा। तो पात्र गृहस्थी कार्ड धारक भी ले पाएंगे उज्ज्वला कनेक्शन और उनको भी मिलेगा फ्री गैस सिलेंडर। जी आपको बता दें, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का दायरा बढ़ा दिया गया है। अब चाहे अंत्योदय कार्ड धारक हो या फिर पात्र गृहस्थी के कार्ड धारक हो, इन सभी लोगों को फ्री गैस सिलेंडर का लाभ मिलेगा। पहले उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त रसोई गैस कनेक्शन का लाभ बीपीएल और अंत्योदय कार्ड धारक ही ले पाते थे, लेकिन सरकार ने इस बाध्यता को समाप्त कर दिया है। अब पात्र गृहस्थी कार्ड धारकों को भी इस योजना में शामिल किया गया है। शर्त यह है कि परिवार के किसी सदस्य के नाम से रसोई गैस का कनेक्शन नहीं होना चाहिए। जिला पूर्ति अधिकारी सुनील कुमार पुष्कर ने बताया कि पात्र गृहस्थी कार्ड धारक अपने परिवार के एक ऐसे वयस्क महिला जिसके घर में एलपीजी कनेक्शन नहीं हो, वह उज्ज्वला योजना के तहत पात्र मानी जाएगी। तो एक ये शर्त है, एक ये क्राइटेरिया है, इसका अगर आपको लाभ मिलना है तो पात्र गृहस्थी में आप कार्ड धारक हैं तो आपको उज्ज्वला गैस कनेक्शन का लाभ मिलेगा। वही दिवाली से पहले लग गया बड़ा तगड़ा झटका, क्योंकि एलपीजी सिलेंडर हो गया है महंगा। जानिए दिल्ली से मुंबई तक कितने बढ़ गए हैं दाम। जी आपको बता दें दोस्तों, नवंबर महीने की पहली तारीख को दिवाली में बड़ा झटका लग गया है। दरअसल पेट्रोलियम कंपनियों ने कॉमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम में एक बार फिर से तगड़ा इजाफा किया है। एक नवंबर 2023 को 19 किलो वाला एलपीजी सिलेंडर सौ रुपए महंगा हो गया है। हालांकि 14.2 केजी वाले रसोई गैस सिलेंडर की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया गया। अब एक सिलेंडर की कीमत यहाँ पे आप देख सकते हैं, चाहे वो दिल्ली हो तो अठारह सौ तैंतीस रुपए में मिलेगा, जो कि पहले सत्रह सौ इकतीस में मिलता था। अन्य महानगरों में भी आप देख सकते हैं, जैसे मुंबई में ये सत्रह सौ पचासी हो गया है और कोलकाता में अठारह सौ उनतालीस रुपए का मिलेगा। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी, कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।